हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में AO Smith geyser की वर्किंग को टेस्ट करेंगे, प्रैक्टिकल देखेंगे कि ये गीज़र पानी गर्म करने में कितना टाइम लगाता है और कितने टेम्परेचर के ऊपर पानी गर्म करता है। ये वही गीज़र है जिसकी आपने अनबॉक्सिंग वीडियो मेरे चैनल के ऊपर देखी थी। ये हमारे घर पर लगा हुआ है, जगह थोड़ी सी कंजस्टेड है, आप ये मान सकते हैं गीज़र जितनी जगह है जिसमें इसको लगा दिया है। बाथरूम से बाहर है ये, बाथरूम का दरवाज़ा इस तरफ है और ये बाहर लगा हुआ है और इसकी आज पूरी टेस्टिंग करेंगे। हालांकि ये वीडियो थोड़ा लेट हो गया, लेकिन मेरे को यूज़ करते हुए इस गीज़र को ऑलमोस्ट वन मंथ हो चुका है और इसकी परफॉर्मेंस से मैं बिल्कुल सेटिस्फाइड हूँ और इसीलिए मैंने आपको इसे रिकमेंड किया था। आप देख सकते हैं इस पर तीन सेटिंग्स मिलते हैं, लो, मीडियम और हाई। हालांकि इनके बीच में भी हम कहीं भी इस नॉब को सेट कर सकते हैं, लेकिन हम इन तीनों सेटिंग्स के ऊपर ही इसका टेम्परेचर सेट, जो टेम्परेचर है वो चेक करेंगे, कितने टेम्परेचर पर ये पानी को गर्म करता है इन तीनों सेटिंग्स पर, और कितना कितना टाइम लेता है और कितनी बिजली खाता है। ये सारी चीज़ें हमें ये हमारा जो मीटर है ये बता देता है। आप सब जानते हो ये मीटर हमें यूनिट कंजम्पशन बताता है, पावर सप्लाई वगैरह सब कुछ बताता है। और टेम्परेचर मीटर से हम इसकी पानी का जो गर्म पानी है उसका टेम्परेचर देख लेंगे। इसकी जो सप्लाई है वो फ़िलहाल यहाँ से मैंने बंद कर दिया है, अंदर बाथरूम में सप्लाई जा रही थी। मैंने डायरेक्टली यहाँ से पाइप जो है वो नीचे ले लिया है और ये जेट जो है यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है, क्योंकि हम यहाँ से ही पानी लेंगे और उसका टेम्परेचर सेंस करेंगे। और ये है यहाँ पर बोर्ड जिसमें हम बटन ऑन करेंगे, जब ये ऑन हो जाएगा, और जब ये ऑन होता है तो इसके ऊपर एक इंडिकेटर आता है। तो चलिए अब इसकी टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं। गीज़र ऑन करने से पहले हम ठंडे पानी का टेम्परेचर चेक कर लेते हैं। तो गीज़र से ही पानी लेते हैं पहले, और इसमें आप टेम्परेचर सेंसर डालकर चेक करते हैं कि ये टेम्परेचर कितना है पानी का। तो अगर आपको दिख रहा हो तो अभी फ़िलहाल 21.9 इस पर रीडिंग आ रही है। होप सो आपको दिख रहा होगा। अब देखते हैं कि ये टेम्परेचर कितना है पानी का। तो यहाँ पर टेम्परेचर है, ये आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा नज़दीक करके दिखा दूँ आपको, 23.4। तो चलिए अब इसको ऑन करते हैं। सारी चीज़ें हमारी रेडी हैं, आप देख सकते हैं। स्टॉप वॉच के लिए फ़ोन को हैंग कर दिया है मैंने, बहुत ही रिस्की कंडीशन में, और ये मीटर भी हमारा रेडी है जो सारी रीडिंग्स हमें दिखाता है। और गीज़र अभी बंद है। तो यहाँ पर मैं आपको पहले मीटर्स की रीडिंग दिखा दूँ। तो आप देख सकते हैं सभी चीज़ें ज़ीरो ज़ीरो हैं, सप्लाई टू थर्टी है और जो फ्रिक्वेंसी है वो फिफ्टी हर्ट्ज़ की आ रही है यहाँ पर। और अभी जो ये गीज़र है बेसिकली, मैं थोड़ा सा ऊपर करके दिखाता हूँ आपको। तो अभी लो सेटिंग्स के ऊपर ये सेट किया हुआ है मैंने, और अब इसको ऑन करेंगे और फिर देखते हैं लो सेटिंग्स पे ये कितना लोड लेता है, कितना टाइम लेता है पानी को गर्म करने में, और बेसिकली कितनी बिजली ये खाता है। तो स्टॉप वॉच को यहाँ से थोड़ा सा ऑपरेट करना मुश्किल हो रहा है, बट चलिए कोई नहीं, मैं कोशिश करूँगा। तो फ़िलहाल इसको ऑन करते हैं।
तो ये ऑन मैंने कर दिया है, बट यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि गीज़र ऑन नहीं हुआ है। आप भी देख सकते हैं कि यहाँ पर जो रीडिंग्स हैं वो बिल्कुल ज़ीरो हैं। अच्छा, मैं गीज़र आपको दिखाता हूँ एक बार। गीज़र यहाँ पर ऑन हो चुका है, ग्रीन लाइट आ रही है और ग्रीन लाइट का मतलब ये है कि जितने टेम्परेचर का पानी इसके अंदर है उससे भी कम टेम्परेचर पर ये लो सेटिंग्स के ऊपर पानी को गर्म करेगा। It means हमारा जो पानी था वो I think 23 point कुछ डिग्री सेल्सियस पे था, तो उतना मतलब इसके हिसाब से लो सेटिंग्स पर वो पानी ऑलरेडी गर्म ही है, इसलिए <laughs> इसका जो थर्मोस्टेट है वो गीज़र को ऑन ही नहीं होने दे रहा है। तो अब नॉब को थोड़ा सा घुमाना पड़ेगा ताकि ये ऑन हो और देखते हैं फिर कहाँ पर ये ऑन होगी, और उसके बाद फिर देखेंगे अगर मीडियम के आसपास ही कहीं ऑन होती है तो फिर हम इसको मीडियम पे ही रन करेंगे। और अब इसका मैं नॉब घुमाऊंगा, थोड़ी हाइट पे लगा हुआ है ये, इसीलिए जो प्रॉब्लम आ रही है। सो आपको यहाँ पे लाइट दिख जाएगी, तो ये लगभग लो और मीडियम के बीच में आया है तब ये चला है। तो अब मैं इसको ऐसा करता हूँ, मीडियम पे ही ऑन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं जब ये हीटिंग मोड पे होता है तो यहाँ पर लाइट जलती है। ये मैं आपको पास से दिखाता हूँ एक बार, ये देखिए। तो यहाँ पर ये जब हीटिंग मोड पे होता है तो लाइट जलती है रेड कलर की और ग्रीन भी चलती रहती है, लेकिन जब गर्म हो जाता है पानी कट हो जाता है जो इसका थर्मोस्टेट है, तब ये ऑरेंज वाली जो है वो बंद हो जाती है, सिर्फ ग्रीन जलती रहती है। और आप देख सकते हैं मीडियम सेटिंग्स के ऊपर मैंने इसे चलाया। अच्छा, अब लोड की अगर बात करें, सॉरी इसको भी ऑन कर लेते हैं, तो टाइम भी अब मैंने ऑन कर लिया है। चलो कोई बात नहीं, 10-12 सेकंड हम ऐड कर लेंगे जब बाद में कैलकुलेशन करेंगे। तो यहाँ पर अब इसके रीडिंग्स की अगर बात करें तो 2000 वॉट का ये गीज़र है, 1750 के आसपास ये लोड ले रहा है। और यूनिट कंजम्पशन आप देख लो कितनी तेज़ी से शुरू हो गए हैं, 0.03 यूनिट कंज्यूम हो चुके हैं। और जो पावर का इनपुट है वो 223 वोल्ट के आसपास आ रही है। और जो अम्पेयर हैं आप देख सकते हैं 7.8 ले रही है ये मशीन अम्पेयर। तो गीज़र 2000 what का है तो लगभग लगभग 7.8, इसको आप 8 अम्पेयर के आसपास ही चल आ, मान लीजिए। तो 223 के आसपास यहाँ पर सप्लाई है। इसको मैं 230 पर सेट करता हूँ क्योंकि 230 के हिसाब से ही ये सारी जो सेटिंग्स होती हैं हमें बताया जाता है power consumption वगैरह। तो आप देख सकते हैं अब 230 वोल्ट इनपुट आ रही है और 1850 के आसपास यहाँ पर लोड है, जो कि 1750 पे था। जब मैंने अब इसकी इनपुट बढ़ाई है तो 1850 या 1860 के आसपास आ गई है और जो power consumption है वो भी तेज़ी से बढ़ती हुई। और अब आप देख लीजिए बिल्कुल 8 एम्पेयर का लोड यहाँ पर चल रहा है। और इस गीज़र को चलते हुए एक मिनट तीस सेकंड हो चुके हैं, दस सेकंड आप ऊपर मान लीजिए क्योंकि हमने स्टॉप वॉच जो है वो लेट स्टार्ट की थी। अच्छा, इसमें एक और चीज़ बताता हूँ आपको, जब तक ये हीटिंग मोड पर रहेगा तो लाइट जलती रहेगी और इसमें से कुछ साउंड आता है, नॉइस आती है, तो आप वो सुनिए पहले। तो जब पानी गर्म हो रहा होता है तो इसमें से इस तरह का साउंड आता है, आप ध्यान से सुनिएगा।
ये डम डम भी करता है ये कई बार, और कई बार बहुत ज़्यादा करता है। जब आप इसमें से पानी निकाल रहे होते हो और साथ के साथ गर्म हो रहा होता है पानी इसमें, तब ये डम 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 भी काफ़ी ज़्यादा करता है। हालांकि ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये मैंने इनकी हेल्पलाइन पे कॉल करके और जो इनका टेक्नीशियन आया था उससे भी कंफर्म किया है, तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये कहते हैं कि इसमें ग्लास लाइन टैंक है तो इसीलिए ये नॉइस जो है ये आती है, ये बिल्कुल नॉर्मल है। और जैसे जैसे यूज़ आप करते जाएंगे गीज़र को तो ये नॉइस साइमन धीरे धीरे कम होती जाएगी। और मैंने फील भी करा है, स्टार्टिंग में काफ़ी ज़्यादा आती थी, अब महीना डेढ़ महीना हो गया तो थोड़ी सी नॉइस में कमी आई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग साढ़े तीन मिनट हो गए हैं इसको चलते हुए, और जो लोड है वो 1860 के आसपास था, जो कि 1850 के आसपास आ चुका है। और जो यूनिट की कंजम्पशन है वो 0.13 हो चुकी है, और 230 का सप्लाई जो है यहाँ पे हमें फ़िलहाल कांस्टेंट मिलता हुआ। और अम्पेयर जो ये गीज़र ले रहा है 8 अम्पेयर ले रहा है ये गीज़र। तो आप देख सकते हैं कि कोई भी गीज़र हो, एसी हो, बहुत ही हैवी अप्लायंस होते हैं ये, जो लोड काफ़ी ज़्यादा लेते हैं। तो इनके लिए जो वायर्स वगैरह हैं वो भी आप अच्छी क्वालिटी की यूज़ करें, और उनका जो थिकनेस है वो भी अच्छी क्वालिटी का लें, अच्छा लें, ताकि कोई ऐसा रिस्क ना रहे कि कोई बर्निंग हो रही है कहीं पर, शॉर्ट सर्किट हो रहा है। तो इसलिए अच्छी क्वालिटी का ही आप इसमें सॉकेट वगैरह, प्लग वगैरह सब यूज़ करें। हालांकि आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर इस सॉकेट से इसको चलाया है, लेकिन इस गीज़र की तार जो है वो छोटी थी, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ही सॉकेट लगाया है इसका। और इसका जो कनेक्शन है जनरली जो मतलब हम चलाते हैं वो यहाँ से चलाते हैं इसको। तो एमसीबी लगाया है मैंने, बटन नहीं लगाया है ताकि सेफ्टी रहे। तो यहाँ से बेसिकली हम इसको ऑन कर देते हैं और ऊपर कोई बटन नहीं लगाया है, वो डायरेक्टली फिर गीज़र को ऑन कर देता है। तो अगर हाइट पे रहेगा तो ये सब चीज़ें करनी पड़ती हैं, अगर गीज़र के आसपास कोई आपका सॉकेट नहीं है। लेकिन जो भी ये केबल्स वगैरह यूज़ करनी है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि अच्छी क्वालिटी की करें आप, जो कि इसका लोड झेल सके। ऐसा ना हो कि थोड़े टाइम चलने के बाद ये जल जाए या कुछ ऐसा हो जाए, तो ये रिस्की हो जाता है काफ़ी। तो अभी ये गीज़र अभी ऑन ही है, आप देख सकते हैं। और हम देखेंगे कि मीडियम सेटिंग्स के ऊपर ये जो गीज़र है ये कितना टाइम लगाएगा पानी को गर्म करने में, और उसके बाद फिर उस पानी का हम टेम्परेचर भी चेक करेंगे कि कितने डिग्री पर वो जो पानी है वो गर्म होगा। तो होप सो यहाँ से आपको गीज़र का इंडिकेटर भी दिख रहा होगा, और ये जो मीटर है इसकी रीडिंग्स भी दिख रही होंगी, वो मैं बताता भी रहूँगा आपको साथ साथ में, और स्टॉप वॉच भी आपको यहाँ पर दिख रही है। तो बेसिकली मेरा मतलब ये होता है वीडियोस बनाने का इस तरह की, मैं किसी प्रोडक्ट की मतलब कोई मतलब यहाँ पर डीफेम या कुछ नहीं करना चाहता। बेसिकली जो भी प्रोडक्ट मेरे पास है मैं उसके बारे में अपने व्यूअर्स को बताना चाहता हूँ डिटेल में कि वो क्या परफॉर्मेंस देते हैं, कितनी power consumption है उसकी, कितना टाइम लेते हैं, मतलब सारी चीज़ें मैं चाहता हूँ कि मेरे व्यूअर्स को पता लगे, क्योंकि इन चीज़ों से नॉलेज बढ़ती है। और जो चीज़ें आप ख़रीद रहे हैं उसके बारे में आपको नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, और ये नॉलेज अगर आपको ख़रीदने से पहले मिल जाए तो बहुत ज़्यादा मदद मिल जाती है किसी भी चीज़ को परचेज़ करने में। अब ये AO Smith का जो गीज़र है ये मैंने पर्सनल यूज़ के लिए परचेज़ किया है। हालांकि आपने मेरे कम्युनिटी पे पोस्ट देखा होगा कि हमारे पास एक क्रॉम्पटन का गीज़र भी आया हुआ है, जिसकी भी वीडियो अभी आने वाली है चैनल के ऊपर, और फिर हम उसका भी टेस्टिंग वीडियो रिकॉर्ड करेंगे। और I will try कि AO Smith versus Crompton testing video मैं इसका करूं और इसका कंपैरिजन वीडियो करूं डिटेल में, सो that कि ये जो दोनों जाइंट हैं गीज़र्स के मामले में, तो इनमें भी आपको कंपैरिजन देखने को मिले कि कौन सा गीज़र ज़्यादा बेटर है परफॉर्मेंस वाइज। ठीक है, तो ये सारी वीडियोस क्यू में लगी हुई हैं। अब मेरे पास थोड़ा सा टाइम की कमी थी, इस वजह से मैं वीडियोस कम डाल पा रहा हूँ चैनल के ऊपर, लेकिन फिर भी आप लोगों का बहुत प्यार मिलता है जिससे मुझे हिम्मत मिलती है, और अपने बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल में भी मैं वीडियोस रिकॉर्ड करता रहता हूँ। तो आप लोगों का बहुत बहुत सपोर्ट रहता है, उसके लिए बहुत बहुत thank you आप लोगों का। और आप देख सकते हैं इस गीज़र को चलते हुए लगभग साढ़े सात मिनट हो गए हैं, साढ़े सात मिनट, और जो लोड है वो 1860 के आसपास चल रहा है और 0.25 यूनिट्स जो हैं वो कंज्यूम हो चुके हैं, यानी कि एक यूनिट का 25% कंज्यूम हो चुका है। आप देख सकते हैं जो 2000 वाट की चीज़ है वो कितनी जल्दी power consumption करती है। तो अगर ये गीज़र, वैसे बता रहा हूँ चलेगा नहीं एक घंटा, अगर ये गीज़र एक घंटा चलता रहा तो लोड के हिसाब से ये 1.8 या 1.9 यूनिट्स कंज्यूम कर देगा। तो कोई भी हैवी चीज़ है अगर आपके पास, तो आप ये मान के चलिए कि वो आ, काम तो तेज़ी से करती है, लेकिन power consumption भी फिर वो तेज़ी से करती है। अच्छा, ऐसा नहीं है, ऐसा ये नहीं है कि ज़्यादा बिजली ये खाएगा, क्योंकि मैं इसको ऑलरेडी भी चेक कर चुका हूँ और ये वीडियो बनाने के लिए भी दोबारा से टेस्टिंग कर रहा हूँ इसकी। ये बिजली तेज़ी से तो ज़रूर खा रहा है, लेकिन ज़्यादा नहीं खाएगा, क्योंकि पानी भी तो फिर ये तेज़ी से गर्म कर देगा ना, तो उतनी जल्दी फिर ये कट हो जाएगा। तो इसीलिए तेज़ी से ज़रूर खा रहा है, लेकिन इसका एक नुकसान ये हो जाता है कुछ लोगों को, कुछ लोगों के जो इलेक्ट्रिसिटी मीटर्स होते हैं वो कम किलोवाट के होते हैं, कम लोड के होते हैं। अब जैसे किसी का वन किलोवाट का लोड का मीटर है, अब वो दो किलोवाट का गीज़र लगवा रहा है तो उसको फिर लोड इंक्रीज़ करवाना पड़ता है। या तीन किलो तीन किलोवाट का कोई गीज़र लगवा रहा है, जैसे ये हो गया अपना इंस्टेंट गीज़र आते हैं, उसका वीडियो मैं बनाऊंगा ज़रूर। हैवल्स का गीज़र मैंने परचेज़ किया है, उसकी वीडियो बहुत जल्दी आपको मिल जाएगी। जो इंस्टेंट गीज़र होते हैं किचन्स में लगते हैं, उसमें हैवल्स बहुत बढ़िया रहता है। तो हैवल्स का ही मैंने एक मॉडल जो है वो ऑर्डर किया हुआ है, जैसे ही हमारे पास आएगा मैं उसका वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। तो वो 3000 वाट के एलिमेंट के साथ आता है। तो आप ये समझ लीजिए कि अगर आपको पानी जल्दी गर्म करना है तो वाटेज तो बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन फिर आपको अपने मीटर का किलोवाट लोड भी बढ़वाना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपको चार्जेस लगेंगे या फिर कोई पेनल्टी भी लग सकती है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी होती हैं कोई भी चीज़ ख़रीदने से पहले। तो अब यहाँ पर मीडियम सेटिंग्स के ऊपर आप देख सकते हैं गीज़र अभी भी रनिंग कंडीशन में है, हीटिंग मोड पर है और लगभग लगभग 10 मिनट से ऊपर का टाइम हो गया है और जो लोड है वो सेम ही चल रहा है, थोड़ा सा इंक्रीज़ हुआ है, 1870 के आसपास आ गया जो 1850 या 60 के आसपास चल रहा था, और 0.33 यूनिट्स जो हैं वो कंज्यूम हो चुके हैं। तो देखते हैं कि कितना टाइम ये लेता है। हालांकि इसकी क्वालिटी बहुत बेटर है AO Smith की, और जो इसकी परफॉर्मेंस है वो भी मेरे को तो काफ़ी अच्छी लगी क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। अच्छा, ये जो मॉडल है ये नॉन स्मार्ट मॉडल है, ये आईओटी इनेबल्ड मॉडल नहीं है। हालांकि जो क्रॉम्पटन का मेरे पास एक पड़ा हुआ है गीज़र जो वीडियो पाइपलाइन में है, वो जो मॉडल है वो आईओटी है, बट इस गीज़र को भी मैं स्मार्ट गीज़र की तरह ही यूज़ करता हूँ, इसके साथ एक स्मार्ट प्लग लगाकर, क्योंकि हम जब उठते हैं तो फिर गीज़र चलाएंगे तो आपको वेट करना पड़ता है आधा घंटा 25 मिनट जितना भी टाइम लगे पानी गर्म होने में। तो वो चीज़ से बचने के लिए आप एक स्मार्ट जो प्लग है उसका यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कोई अच्छा स्मार्ट प्लग नहीं पता तो मैं बेटर बेस्ट स्मार्ट प्लग्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर जाकर उनको चेक कर सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं और अपने किसी भी नॉन स्मार्ट अप्लायंस को स्मार्ट बना सकते हैं। अपने फ़ोन से आप शेड्यूल सेट कर सकते हैं, ऑन ऑफ कर सकते हैं, बेशक आप घर पे हैं नहीं हैं, मतलब कुछ भी कर सकते हैं, बस वो वाईफाई से कनेक्टेड होना चाहिए आपका स्मार्ट प्लग। तो फ़िलहाल अगर मैं इस गीज़र की बात करूं तो ABS body में आता है, ये शॉक प्रूफ है इसकी बॉडी, और गीज़र चलते चलते भी अगर आप पानी ले रहे हो, पानी में हाथ डाल रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, शॉक प्रूफ है। हाँ, एक बात और मैं यहाँ पर बता दूँ कि गीज़र्स में ये शिकायत ज़रूर आती है कुछ सालों बाद कि शॉक लग गया या करंट आ रहा है पानी में। तो सबसे पहले तो उस चीज़ से बचने के लिए आपको आपके घर में प्रॉपर अर्थिंग की वायरिंग करानी पड़ती है। एंड सेकंड, जब गीज़र बहुत ज़्यादा पुराने हो जाते हैं तो उनके एलिमेंट वगैरह गल जाते हैं, सड़े जाते हैं, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो इलेक्ट्रिक गीज़र में थोड़ा सा सतर्कता बरतनी पड़ती है इनको यूज़ करते हुए। बट हाँ, जैसे अगर आपने नया लिया है तो 4-5 साल कोई दिक्कत नहीं है, बेधड़क आप यूज़ करते रहो। तो बेसिकली जो गीज़र्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा मतलब कन्वीनियंट कर देते हैं चीज़ों को, क्योंकि अब आपको इमर्शन रॉड्स जो हैं उनको कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं पर संभाल कर रखने की ज़रूरत नहीं है, बाल्टी उठाने की ज़रूरत नहीं है, गर्म पानी उठाते हुए कई बार पैर पे गिर जाता है या मतलब कुछ भी हो सकता है, तो उन सभी चीज़ों से बचाव हो जाता है अगर आप एक गीज़र लगवा लेते हो। हालांकि मैंने बहुत साल इमर्शन रॉड्स का यूज़ किया है और गैस गीज़र का भी यूज़ किया है मैंने काफ़ी साल, और अब इलेक्ट्रिक गीज़र यहाँ पर लगाया है मैंने, तो इसका भी अच्छा एक्सपीरियंस है। लेकिन ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो सबसे ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस मुझे गैस गीज़र का रहा, क्योंकि उसमें इंस्टेंट हीटिंग मिलती है। जब आपको गर्म पानी चाहिए टैब ओपन करो और आपको पानी मिलता है। अच्छा, एक और बात, गैस गीज़र की बात आ ही गई है तो कई लोगों को इस वीडियो का बहुत ज़्यादा इंतज़ार रहता है कि कौन सा गीज़र ज़्यादा किफ़ायती है।
तो जो इलेक्ट्रिक गीज़र्स हैं वो कितनी बिजली खाते हैं उसके हिसाब से उसका कंजम्पशन निकाला जा सकता है और उसका जो बेसिकली खपत है वो निकाली जा सकती है। और जो गैस गीज़र्स हैं उनकी जो खपत है वो गैस को कैलकुलेट करके निकाली जा सकती है, मेज़र करके। तो इसका भी एक वीडियो, कंपैरिजन वीडियो मैं बनाने की पूरी कोशिश करूँगा और ये वीडियो आपको बहुत जल्दी ही मिल जाएगा, जिसमें मैं आपको गैस गीज़र और इलेक्ट्रिक गीज़र दोनों की वर्किंग दिखाऊंगा। और उसमें हम क्या करेंगे कि एक एक बाल्टी पानी दोनों ही गीज़र से हम लेंगे और फिर देखेंगे कि एक बाल्टी पानी गर्म करने में इलेक्ट्रिक गीज़र ने कितना टाइम लगाया और एक बाल्टी पानी गर्म करने में गैस गीज़र ने कितनी गैस को कंज्यूम किया। उससे हमें पता लग जाएगा कि कौन सा गीज़र ज़्यादा किफ़ायती होता है। और बाकी सारी भी टेस्टिंग कर लेंगे उस वीडियो में। सो सारी वीडियो पाइपलाइन में है। आप जो व्यूअर्स हैं वेट कर रहे हैं वीडियोस का, तो आपको मैं बस यही कहूँगा कि थोड़ा सा वेट जो है या सब्र है जो वो बनाए रखें, क्योंकि मेरे पास काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स और डीएम्स आते हैं इंस्टा पर, तो मैं थोड़ा सा बिज़ी चल रहा हूँ। बट ये है कि आपको ये वीडियोस जल्दी मिल जाएंगी जितनी भी मैंने आपको बोली हैं, ताकि आप लोगों को भी प्रॉपर नॉलेज मिलती चले। Emm Vlogs के ऊपर हम नॉलेजेबल वीडियोस ही बनाते हैं, डालते हैं, ताकि आप लोगों की जो नॉलेज है वो इंक्रीज़ हो। तो चलिए अब देखते हैं रीडिंग्स की तरफ। तो यहाँ पर 15 मिनट से ऊपर का टाइम हो चुका है स्टॉप वॉच में और गीज़र अभी भी ऑन कंडीशन में आप देख सकते हो, रेड जो लाइट है वो जल रही है और जो लोड है वो है दोस्तों 1880 के आसपास है। अच्छा, 1880 के आसपास इसलिए आ गया है लोड क्योंकि 2 वोल्ट की सप्लाई बढ़ गई है, 232 वोल्ट यहाँ पर हो गए हैं, इस वजह से वो 1880 के आसपास आ गया। ये मैं आपको पास से दिखा देता हूँ। थोड़ा भी अगर वोल्टेज में ऊपर नीचे होता है ना तो लोड में भी उसी टाइम वेरिएशन आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लगभग 16 मिनट का टाइम हो गया है और आधा यूनिट बिजली खा चुका है ये गीज़र, 0.5 यूनिट्स, और अभी ये मीडियम सेटिंग्स के ऊपर चल रहा है। और पानी का जो टेम्परेचर है, जब ये लाइट बंद हो जाएगी, कट हो जाएगा ये गीज़र, उसके बाद हम टे-, टेस्ट करेंगे कि कितने टेम्परेचर पर इसने पानी को गर्म करा। तब तक इसको चलने देते हैं और देखते हैं और कितना ये टाइम लेगा। जब ये कट हो जाएगा वहाँ से हम वीडियो को रिज्यूम करेंगे। तो यहाँ पर जो गीज़र है वो कट हो चुका है और मीडियम सेटिंग्स के ऊपर इसने जो पानी है वो गर्म कर दिया है 17 मिनट 50 सेकेंड, या इसको आप 18 मिनट मान लो क्योंकि 10 सेकंड हमने लेट भी शुरू किया था इसको। तो आप देख सकते हैं जो कट होने के बाद ये जो लाल लाइट है वो बंद हो गई है, हरी चल रही है, इट मीन्स कि ये कट हो चुका है। और यहाँ पर रीडिंग्स की अगर बात करें तो ये भी आप देख लीजिए 0.57 यूनिट्स इसने कंज्यूम कर लिए हैं। लोड अब ज़ीरो हो गया, सप्लाई 236 पर आ चुकी है क्योंकि अब लोड ख़त्म हो गया तो थोड़ी सी बढ़ती है हमेशा वोल्टेज, और अम्पेयर भी ज़ीरो हो गए हैं। तो लगभग 8 अम्पेयर पे ये मशीन चल रही थी और मीडियम सेटिंग्स के ऊपर इस मशीन ने 0.57 यूनिट्स कंज्यूम कर लिया 18 मिनट में। अब बारी है hot water temperature पता करने की कि इसने लो सेटिंग्स के ऊपर कितने टेम्परेचर पर पानी को गर्म किया। उसके लिए हम सेम उसी तरह से जैसे हमने ठंडे पानी का टेम्परेचर चेक किया था उसी तरह से हम गर्म पानी का टेम्परेचर चेक करेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास वही मग है, तो इस मग में हम पानी डालते हैं। पहले थोड़ा सा निकाल लेते हैं क्योंकि पानी पाइप में होता है थोड़ा सा, तो ये मैं निकाल लेता हूँ और अब इसमें हम डालेंगे इसको। तो ये पानी जो है मग में भर रहा हूँ मैं और इसको रख देते हैं और इस मग में ये डालते हैं सेंसर और देखते हैं कि पानी का जो टेम्परेचर है वो कितना हो गया। सो बेसिकली ये बताएगा हमें। होप सो आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर मेरे को रीडिंग्स जो दिख रही हैं वो 35.5 डिग्री के आसपास पानी ये गर्म हो चुका है और हो सकता है थोड़ा सा और टेम्परेचर इसका अप जाए। उम्मीद है आपको दिख रहा होगा इस पर। तो ये 42.3 पे आ गया है। तो देखते हैं लास्ट रीडिंग हमें क्या मिलती है, उसके बाद फिर हम इसको चेक करेंगे। तो 42.5 जो फाइनल रीडिंग है यहाँ पर ये है। तो अब इसको हाई पे हमने सेट कर लिया है, आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए नॉब इसका हाई पे सेट कर दिया है अब मैंने, और टाइम वहीं पे रोका हुआ है, वहीं से कंटिन्यू करेंगे हम, और सारी रीडिंग्स वहीं पे हैं। और जो इनपुट है वो 234 है। तो जैसे ही हम इसको ऑन करेंगे, अगर वोल्टेज में वेरिएशन होगा तो हम उसको सेट करेंगे, क्योंकि 230 पे ही हम इसको टेस्ट कर रहे हैं। तो चलिए इसको ऑन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ऑन हो चुका है गीज़र। ये देखिए लाइट यहाँ पर चल गई है, हीटिंग मोड ऑन हो गया है इसका, और स्टॉप वॉच को भी हम यहाँ पर ऑन कर लेते हैं। और यहाँ पर अब आप देखेंगे तो 1800 वॉट का ये गीज़र लोड ले रहा है और 0.58 यूनिट्स कंज्यूम हो गए हैं। वोल्टेज थोड़ी सी मैं यहाँ पर इंक्रीज़ करूँगा क्योंकि 230 पे हम चेक कर रहे हैं, क्योंकि तो 230 ही होना चाहिए। सो यहाँ पर 22, 29, 30, हाँ तो एग्जैक्टली 230 पे इनपुट सेट हो गई है और लोड आप देख सकते हो 1850 के आसपास आ गया और 8 एम्पेयर का एग्जैक्ट लोड यहाँ पर चलता हुआ। और जो टाइम है वो अब आपको टोटल टाइम भी पता लग जाएगा कि कितना लगा एक साइकिल में पूरी, और ये भी पता लग जाएगा कि ये जो गीज़र है ये मीडियम से हाई पे आने में कितना टाइम लगाता है। तो होप सो आपको अब गीज़र भी दिख रहा है, उसकी लाइट भी दिख रही है, स्टॉप वॉच और ये मीटर भी दिख रहा है। मीटर की रीडिंग्स हो सकती हैं कि आपको साफ़ ना दिख रही हों, बट अब यूट्यूब में फीचर आ गया है जूम करके देखने का, तो आप उसके हेल्प से देख सकते हो, या फिर मैं साथ साथ में आपको बताता रहूँगा। तो चीज़ें जो है वो एक्चुअली थोड़ा दूर दूर सेट हुई हैं क्योंकि प्रॉपर वहाँ पे सेटअप नहीं है, इसलिए फ्रेम में आ नहीं पा रही हैं सारी चीज़ें। इस वजह से थोड़ा सा जो मीटर की रीडिंग्स हैं वो आपको छोटी दिख रही हैं। चलिए कोई बात नहीं, मैं आपको बताता हूँ। 1840 के आसपास लोड चल रहा है और 230 की कांस्टेंट यहाँ पर सप्लाई है। 0.62 यूनिट्स कंज्यूम हो चुके हैं और अम्पेयर वही 8 अम्पेयर चल रहे हैं। और जो 19 मिनट 32 सेकंड हो गए हैं इसको चलते हुए। तो आप देखेंगे कि हाई सेटिंग्स के ऊपर टोटल कितना टाइम लगता है इस गीज़र को, और मैंने आपको ठंडे पानी का भी टेम्परेचर दिखाया था इसका, और मीडियम पे जो टेम्परेचर आया था वो भी आपको दिखाया था, I think 42 के आसपास था वो। और जो टाइम लगा था 18 मिनट के आसपास टाइम लगा था मीडियम सेटिंग्स के ऊपर, और जो यूनिट हो गए थे वो 0.57 हो गए थे। तो लगभग आधा यूनिट से ज़्यादा बिजली खाली थी इस गीज़र ने। और अब देखते हैं कि मतलब अगर अगर हम किसी गीज़र को, मान लो ये जो है स्मिथ का गीज़र है, 25 लीटर का ये गीज़र है, इसको हाई के ऊपर ही रखते हैं तो कितने टाइम में ये पानी को मैक्सिमम जो है वो गर्म कर देगा। और इससे हमें ये भी पता लग जाएगा कि इस गीज़र की मैक्सिमम हीटिंग कैपेसिटी कितनी है, कितने टेम्परेचर से ये मैक्सिमम गीज़र मैक्सिमम पानी को गर्म कर सकता है। तो क्योंकि पानी का टेम्परेचर भी हम साथ साथ में देख रहे हैं तो वो सारी चीज़ें भी हमें पता लग जाती हैं। हालांकि मैं आपको अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो शेयर कर रहा हूँ। जब से ये गीज़र मैंने यहाँ पे लगाया, लगभग एक महीना हो गया, शायद हो सकता है थोड़े बहुत दिन ज़्यादा हो गए हों, लेकिन तब से अब तक, अब ठंड भी काफ़ी पड़ने लग गई है, तो अभी तक तो मैंने इसको हाई पे चलाया ही नहीं है कभी। मीडियम और हाई के बीच में मैंने इसको रखा हुआ है, लेकिन आज इसकी वीडियो टेस्टिंग हो रही है इसलिए मैंने इसको हाई पे किया है। अदरवाइज़ हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है इसको प्रॉपर हाई पे करने की, क्योंकि मीडियम और हाई के बीच में भी जहाँ पर सेट मैंने किया है इसका नॉब जहाँ पर, वहाँ पर भी हमें बहुत ज़्यादा गर्म पानी मिल जाता है। आप ये मान लीजिए कि हमें आधी बाल्टी हम गर्म पानी की लेते हैं और आधी बाल्टी ठंडे पानी की उसमें मिलानी पड़ती है, तो इतना गर्म पानी हो जाता है। हाँ, ये है कि आगे आगे जब ठंड बढ़ेगी तो ऑब्वियसली ठंड भी बढ़ेगी, पानी का जो टेम्परेचर है वो भी डाउन जाएगा, ठंडे पानी का टेम्परेचर भी डाउन जाएगा, तो उसमें क्या होगा कि फिर और टाइम लगा करेगा पानी को गर्म होने में, और हो सकता है हमें और ज़्यादा गर्म पानी की ज़रूरत पड़े, तो ऐसे में फिर हम इसको हाई मोड पे चलाएंगे तो और ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आप जो पानी गर्म कर रहे हो उसका टेम्परेचर क्या है। अगर उसका टेम्परेचर ही बहुत ज़्यादा है तो ऑब्वियसली जो गीज़र है वो थोड़े टाइम के लिए चलेगा। अब जैसे इसी वीडियो में आपने देखा होगा स्टार्टिंग में इस गीज़र में जो पानी था उसका हमने टेम्परेचर चेक किया तो वो ऑलमोस्ट 23 के आसपास था, और 23 डिग्री के आसपास पानी था, और ये गीज़र लो पे चला ही नहीं, क्योंकि उसका जो थर्मोस्टेट है वो उसको सेंस कर रहा था कि ये ऑलरेडी गर्म ही है पानी। ये सारी चीज़ें आपको इन वीडियोस के माध्यम से समझ आती हैं, क्योंकि मैं आपको बहुत डिटेल में ये सारी बातें समझाता हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं हमारा गीज़र तो एक घंटा लगा देता है जी, कोई कहता है हमारा गीज़र 25 मिनट में पानी गर्म कर देता है। तो डिपेंड ये करता है कि आप जो पानी को गर्म कर रहे हो वो पानी का टेम्परेचर कितना है।
अच्छा, कुछ लोगों के मन में ये भी बात रहती है कि टाइप ऑफ वाटर से भी क्या हीटिंग टाइम में कोई फ़र्क पड़ता है, हीटिंग एफिशिएंसी में फ़र्क पड़ता है। तो इसके ऊपर भी वीडियो मैं बनाने वाला हूँ, जिसमें आपको मैं हार्ड वाटर, सॉफ्ट वाटर दोनों वाटर्स का एक कंपैरिजन वीडियो बना के दूंगा कि कौन सा पानी जल्दी गर्म होता है, क्या ऐसा कुछ है या सेम ही टाइम लगता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता लग जाएंगी उस वीडियो में भी। तो बहुत सारी वीडियो हैं प्लानिंग में, तो जो भी व्यूअर्स हैं उनको तो पता है कि वीडियोस जो हैं वो आती रहती हैं Emm Vlogs के ऊपर, तो वो तो जुड़े ही हैं चैनल से। बट जो कोई वीडियो ये वीडियो नहीं देख रहा है तो उनसे भी मैं ये कहना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर जो भी वीडियो आती है वो आपकी नॉलेज बढ़ाती है, आपकी मतलब कोई चीज़ लेनी है उसमें हेल्प करती है, ओवरऑल आपकी नॉलेज इंक्रीज़ करती है इस चैनल की हर एक वीडियो। और ये चीज़ शुरू से ही होती आ रही है और भगवान करे आगे भी हम इसी तरह से कंटिन्यू करते रहें और आपकी हेल्प होती रहे, आपकी नॉलेज बढ़ाते रहें। तो अब आप देख लीजिए, रीडिंग्स की तरफ मैं ध्यान दूँ तो इस गीज़र को चलते हुए लगभग पाँच मिनट का टाइम हो गया है और पाँच मिनट में इसने लगभग लगभग zero point two three units consume कर लिए हैं, क्योंकि अब टोटल जो यूनिट कंजम्पशन हो गई है वो 0.8 हो गई है। अभी भी एक यूनिट कंज्यूम नहीं हुआ है और सोलह सौ सॉरी अट्ठारह सौ पैंसठ या सत्तर के आसपास लोड चल रहा है और जो सप्लाई है वो 231 के आसपास आ गई है। तो आप ये मान के चलिए कि 230, 229, 231, ये मतलब इसको आप 230 ही मान के चला कीजिए, एक आधा वोल्ट इधर नीचे होता रहता है। तो अम्पेयर जो है वो आप देख लीजिए, कांस्टेंट एट अम्पेयर पे मशीन ये चल रही है। और जो टोटल टाइम की अगर मैं बात करूँ तो लगभग छब्बीस मिनट का टाइम यहाँ पर होने वाला है पूरा। तो आप देखते हैं और कितना टाइम यहाँ पर लगेगा और कितने टेम्परेचर के ऊपर हमें पानी मिल जाता है। तो गीज़र जो है कट ऑफ हो चुका है, आप देख सकते हैं जो रेड लाइट है वो बंद हो गई है। और यहाँ पर आपको मैं पास से दिखा देता हूँ, ग्रीन लाइट ऑन है, रेड बंद हो गई, इट मीन्स हाई पे ये कट ऑफ हो चुका है। और जो रीडिंग्स हैं वो 39 मिनट्स 24 सेकंड्स हमें मिली हैं। और जो यूनिट कंजम्पशन है वो भी आप देख लीजिए, 1.24 यूनिट्स कंज्यूम हो चुके हैं, यानी कि सवा यूनिट यहाँ पर कंज्यूम हो चुका है। और जो सप्लाई है, जैसे ही लोड बंद हुआ तो आप देख सकते हैं ऊपर चली गई। एनीवेज, हमें सिर्फ यूनिट कंजम्पशन से मतलब है 230 वोल्ट पे, क्योंकि 230 वोल्ट पे ही ये रन कर रहा था। तो सवा यूनिट इसने कंज्यूम किया है एक बार की साइकिल में हाई सेटिंग्स के ऊपर, ठीक है। तो ये है आपके सामने सारी रीडिंग्स AO Smith की। तो यहाँ पर मैं एक बार आपको पुरानी रीडिंग्स भी समझा देता हूँ। जो पुरानी रीडिंग्स थी मीडियम सेटिंग्स के ऊपर तो 18 मिनट लगाए इसने और 0.57 यूनिट्स कंज्यूम करे, 42 डिग्री पे इसने पानी को गर्म किया। और हाई के ऊपर आप देख सकते हैं इसने जो टोटल टाइम लगाया लगभग लगभग 40 मिनट का लगाया। तो आप इसमें मान सकते हैं कि 18 मिनट वो गए और ऊपर के जो हैं वो आ गए इसमें। और जो यूनिट कंजम्पशन है वो 1.24 यूनिट्स यहाँ पर आपको शो हो रही है। तो अब जो है बेसिकली इसका हम पानी चेक करेंगे कि कितने टेम्परेचर पर इसने पानी को गर्म किया। जैसे हमने पहले किया था उसी तरह से थोड़ा सा पानी हम निकाल रहे हैं जो पाइप में होता है बेसिकली।
और उसके बाद इस मग में हम पानी ले रहे हैं। पानी बहुत ज़्यादा गर्म है, भापें उठ रही हैं अगर आपको वीडियो में दिख रही हों। और ये जो है जेट है जो ये ये भी काफ़ी गर्म हो गया है। तो पानी काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया है। तो अब देखते हैं कि कितना गर्म पानी हुआ है। हमने काफ़ी सारे इमर्शन रॉड्स भी टेस्ट किए हैं और गीज़र भी अब टेस्ट कर रहे हैं। पहले भी एक क्रॉम्पटन का गीज़र हमने टेस्ट किया था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो रीडिंग्स हैं वो धीरे धीरे ऊपर जा रही हैं। 56.8 हमारे पास रीडिंग आई है। अब हो सकता है कि और ज़्यादा ये पानी गर्म हो। 69। तो जो गीज़र्स होते हैं ये ऑलमोस्ट 70 डिग्री के आसपास ही पानी को गर्म करते हैं, 70-75 डिग्री, इससे ऊपर नहीं करते हैं। ये कोई भी गीज़र हो 70 डिग्री के आसपास ही पानी को गर्म करते हैं। इसके अंदर जो थर्मोस्टेट लगाया जाता है वो उसी हिसाब से कट ऑफ करता है। तो अपनी हाई सेटिंग्स के ऊपर इसने 70 डिग्री पर पानी को गर्म किया और जो टाइम लिया वो भी आपके सामने है और जो बिजली खाई इसने वो भी आपके सामने है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और इस AO Smith के गीज़र को अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो इसका बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसके साथ साथ और भी जो बेस्ट गीज़र अवेलेबल हैं मार्केट में उनके भी लिंक्स आपको मिल जाएंगे, क्योंकि अब सर्दियां आ चुकी हैं तो गर्म पानी की सबको ज़रूरत है, तो ऐसे में एक बेस्ट गीज़र लेना ही सही रहता है। तो उन सभी बेस्ट गीज़र्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां पर जाकर उनकी डिटेल्स चेक कर सकते हैं, प्राइस चेक कर सकते हैं और जो भी आपके बजट में आए उसको खरीद सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलूंगा आपको किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you दोस्तों।